हलो फ्रेंट्स हम सभी लोग चाते हैं कि हमारे हाथ और पेर बहुत जादा खुबसूरत दिखें लेकिन हमारे हाथ और पेर में बहुत जादा टैन जम जाते हैं और हम लोग जैसे हमारे फेस के केर करते हैं उतना हम लोग हमारे हाथ के केर नहीं करते हैं इसलिए आज मैं आपके हाथ बहुत जादा बेदाग और सुन्दर हो जाएगे वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्टर अगर चैनल में पहली बार आए है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हीट कर दीजीगा ताके मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तूरंद पहुच आए वीडियो अची लगे तो एक लाइक करना मद भूलिएगा और रेमेडी को फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर केजिएगा सिर्फ शेंपू में कुछ चीजे मिला के आप लोग अगर हाथ और पैर को ऐसे धोते हैं तो आपके पैर बेदाग और बहुत ज़्यादा कुपसरत हो जाएगे तो यहाँ पे देखे मैंने ले लिया है एक शेंपू का पाउच और एक ही शेंपू का सेचिन मैंने यहाँ पे यूज किया है इस जगह पे आप लोग कोई भी बॉडि वाश का भी यूज कर सकते हैं उसके साथ मैं यहाँ पे एड करूँगी लेमन जूस लेमन में होता है एसिडिक नेचर जो हमारे स्कीन को ब्राइटन करते हैं हमारे स्कीन को लाइटन करते हैं और हमारे जितने भी टैन होते उसको भी हटाते हैं तो मैंने यहाँ पे हाप लेमन जूस का यूज किया है लेमन जो है वो एक नैच्रूल ब्लीच का भी काम करता है lemon होता है acidic nature वाला वो हमारे skin को बहुत ही अच्छे से tan clear करता है हमारे skin को brighten करते हैं lemon के साथ जो दाने यहाँ पे बीच यहाँ गिरे थे उसको मैंने उठा के पेग दिया है तो उसके साथ मैं यहाँ पे add करूँगी एक ino का sachet इनो यूस करने से हमारे स्कीन के ऊपर जो भी टैन रहता है बहुत ही डीपली क्लीन हो जाता है हमारे जो डेटसल के लियर जम जाती है जिद्धी से जिद्धी मैल होते हमारे हाथ और पैर में वो सारे क्लीन हो जाते तो सारे जो इंग्रीडिन मैंने यहां पी यूज किया है, सब को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे लेमन जूस और इनो एक साथ मिलाने के बाद बहुत जादा जाक आप लोग देख पाएंगे यह एक केमिकल रेक्शन है, इससे हमारे स्कीन में जो डेटसल है और जो टैन है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएंगे हमने यहां पर जो सॉल्ट यूज किया है वो हमारे यहां पर स्क्रबिंग का काम करेगा उसके साथ मैंने कॉफी पावडर का यूज किया जो बहुत अच्छे से' स्कीन को पॉलिश करता है हमारी स्कीन को लाईटन करते हैं इनों के फॉर के सादि एक हो बध। राइंग魔 ITAE laser के टैण को स्केidet करेंगे उसके बाद हम लोग़ने ले लेंगे 1 टमाटर का स्लाइस मैंने यहां पे half tomato का slice लिया है और एक knife के मदद से मैं इसके अंदर छेट करें हूँ ताकि इसके अंदर जो pulp है ना वो बहुत आसानी से निकल के बाहर आ जाए tomato हमारे skin में एक natural bleach का काम करता है इसलिए मैंने यहां पे tomato का use किया है तो हम लोग इस tomato को कैसी use करेंगे वो थोड़ी देर बात मैं आप लोगे साथ share करूँगी मैं अपने हाथों के ऊपर इस remedy को apply करके दिखाते हूँ कि इसको apply कैसे करना है जैसे मैंने इस remedy को prepare किया है उसके बाद तूरंती मैंने हाथों के ऊपर apply किया है बहुत अच्छे से मैंने इसको हाथों के ऊपर apply किया है पहले मैंने spoon से apply किया था क्योंकि spoon में थोड़ा सा रह पैचेस हो गए हैं जैसे गर्दन में खनोई पे या नीज में या बिक्नी लाइन पे जहां पे भी आपको लगड़ा है डाक पैचेस हो गई है आपके स्कीन में जो डेटसल की लेयर है उस जगह पे बहुत जादा जम जाती है उसके विज़े से क्या होता है हमारी स्कीन बहु एट कर लेगे यह ओप्शनल है आप लोग ले भी सकते हैं नहीं भी ले सकते हैं मैंने कॉफी यहां पे इसलिए लिया है ताके मेरा स्कीन और भी जादा ब्राइटन हो जाए तो पैक लगाने के बाद 5-7 में तक आप लोग हाथ को और पैर को वैसे ही छोड़ दीजिएगा एंद उसके पास टमाटर का जो स्लेज़र उसैर ऐसे आप लोग को मसाज करनी हैं बहुत ही जेंटली करनी है बहुत जादा रगाणना नहीं है क्योंकि इसमें इनो है और नमक है तो इसको बहुत ही जेंटली मसाज करनी है ऐसे 2-3 मिदे कीजिए और नॉर्मल वाटर के आपने हाथ को पैर को धो लीजी जब भी आप लोग इस रेमेरी को ट्राइ करेंगे उसके बाद दो गंटा तक आप लोग शैंपू या साबून का इस्तेमाल वो जगा पे नहीं करेंगे अब देखे बहुत अच्छे से इस प्रोसेस को करने के बाद मैं एक वेट टीशू के मदद से अपने हाथों से इस पैक को रिमूफ कर रही हूँ ये भी बहुत ही जेंटली करनी है उसके बाद नॉर्मल प्लेन वोटर के सब मैं अपने हाथ को धोलूंगे उसके बाद आप लोग देख पाड़े कितना ज़्यादा फरक यहां पर देख रहे हैं मैं अपने दूनों हाथ को एक साथ में दिखा रही हूँ देखे मेरे राइट हैंड कितना ज़्यादा डार्क दिख रहा है और मेरा लेट हैंड जो है वो बहुत ज़्यादा